अंधेरे पदार्थ और अंधेरी उर्जा के रहस्यों का खुलासा नमस्ते दोस्तों, आज हम एक बहुत ही रोमाचक और रहस्यमय विशे के बारे में जानेंगे अंधेरे पदार्थ, Dark Matter, और अंधेरी उर्जा, Dark Energy ये विशे सुनने में भले ही जठिल लगें, लेकिन मैं इन्हें सरल भाशा में समझाओंगा, ताकि आप सब आसानी से समझ सकें. तो चलिए, शुरू करते हैं. अंधेरा पदार्थ क्या है? अंधेरा पदार्थ एक ऐसा पदार्थ है, जिसे हम सीधे देख या छू नहीं सकते. ये अजीब है है ना? लेकिन वैजानिकों ने पाया है कि ये पदार्थ हमारे ब्रह्मान में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है. कैसे पता चलता है? लेजानिकों ने देखा कि आकाशकंगा गैलक्सी में सितारे बहुत तेजी से घूमते हैं. अगर वहां केवल दिखने वाला पदार्थ होता, तो ये सितारे आकाशकंगा से बाहर निकल जाते. लेकिन ऐसा नहीं होता, जिसका मतलब है कि वहां कुछ और भी है जो इन सितारों को पकड़े हुए है. यही है अंधेरा पदार्थ. कितना है? हमारे ब्रह्मान का लगबग 37% हिस्सा अंधेरे पदार्थ से बना है. ये बहुत ज्यादा है. ये अंधेरी उर्जा एक और हस्य में चीज है. ये उर्जा हमारे ब्रह्मान के विस्तार expansion को तेज कर रही है. कैसे पता चलता है? वैजानिकों ने देखा कि आकाश गंगाईन एक दूसरे से दूर जा रही है. पहले उन्हें लगा कि ये गती धीमी हो जाएगी, ये सबसे बड़ा हिस्सा है. तो क्यों है ये महत्वपूर्ण? अंधेरा, पदार्त और अंधेरी उर्जा हमारे ब्रह्मान को समझने में बहुत महत्वपूर्ण है. अगर हम इनहें नहीं समझते, तो हम ब्रह्मान के कई रहस्यों को नहीं सुलजा पाएंगे. वे बड़े-बड़े ठिलिस्कोप और उपकरनों का उपयोग करके, अंधेरे पदार्त और अंधेरी उर्जा के बारे में और जानने की कोशिश कर रहे हैं. इसे ऐसे समझें जैसे आपका कोई अदुष्य दोस्त हो, जो आपके चारों और है, लेकिन आप उसे देख नहीं सकते. फिर भी वह आपकी मदद कर रहा है. अंधेरी उर्जा इसे ऐसे समझें जैसे आपकी साइकिल को कोई अदुष्य शक्ती और तेज कर रही हो. तो दोस्तों, ये था अंधेरा पदार्त और अंधेरी उर्जा का सफर. ये विशय जितना रोमांचक है, उतना ही रहस्य में भी. हमें उमीद है कि आप इसे समझ गए होगे. अगर आपके पास कोई सवाल है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम और भी मज़ेदार और जिगान वर्धक वीडियो आपके लिए ला सकें. थन्यवाद!